हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। मैं आपका साथी और गाइड डॉक्टर विजय। दोस्तों, DSSSB में जितनी भी वैकेंसी आती है, चाहे वो पहले आई हो चाहे अब बाद में आने वाली हो, उन सब को लेकर के बच्चों के दिमाग में एक क्वेश्चन जरूर रहता है कि वैकेंसी चाहे DSSSB में पीआरटी की हो, टीजीटी की हो या पीजीटी की हो, सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर के सबका डाउट रहता है कि पार्ट वन का क्या होगा और पार्ट टू का क्या होगा, कितने नंबर पेपर वन में चाहिए, कितने पेपर टू में चाहिए, टायर वन का क्या प्रोसेस है, टायर टू का क्या प्रोसेस है। ये वाली जो चीज है ना, ये हर बार बच्चों को परेशान करती है। कभी नंबर उनके बनेंगे कितने और कट ऑफ में वो आएँगे ही नहीं। इस चीज को लेकर के आज वीडियो बनाएँगे कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, खास करके DSSSB, पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी के अंदर। आइए देखते हैं। शुरू करने से पहले बता दूँ कि ऑल ओवर इंडिया में हम स्टडी मटेरियल भेजते हैं DSSSB, पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी सबका, जिसको इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। DSSSB में जनरल पेपर प्लस सब्जेक्ट दोनों सेक्शन का मटेरियल दिया जाएगा, जिस तरीके की बुकलेट के अंदर पूरा सेट होता है। छह बुकलेट जनरल सेट में, जनरल पेपर में होती हैं और Hindi, English, reasoning, math, GK और टीचिंग एप्टीट्यूड वाला सेक्शन, और फिर सब्जेक्ट जो भी आपका है पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी में उसका सेक्शन भी कंप्लीट होता है। तो आइए देखते हैं किस तरीके का प्रोसेस होता है, किस किस को कितने कितने नंबर इसमें लेने होते हैं। अब कोई भी नोटिफिकेशन हो, प्रोसेस सबका सेम रहता है। मैं एक बार आपको आइडिया दे देता हूं कि किस तरीके से DSSSB इन इस चीज को ट्रीट करता है। Only those candidate have been short listed, किसी भी वैकेंसी में वो सेम प्रोसेस है। ये कहता है कि सिर्फ वही कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट किया गया है for uploading e dossier, e dossier upload करने के लिए, who have qualified in section A and section B, यानी सेक्शन ए जो जनरल पेपर आपका है, Hindi, English, math, reasoning, GK वाला सेक्शन, और बी, बी वो सेक्शन है जिसमें आपका सब्जेक्ट है। पीआरटी में है तो पीआरटी वाला, ईवीएस वाला सेक्शन और वो, और टीजीटी में है तो एसएसटी है तो एसएसटी वाले, मैथ है तो मैथ वाले, हिंदी है तो हिंदी वाले, इंग्लिश है तो इंग्लिश वाले। और अगर पीजीटी है तो भी आपका जो सब्जेक्ट है, हिंदी पीजीटी है तो हिंदी पीजीटी वाला सेक्शन, पॉलिटिकल साइंस तो पॉलिटिकल का, हिस्ट्री है तो हिस्ट्री का, इंग्लिश है तो इंग्लिश का, ज्योग्राफी है तो ज्योग्राफी का, केमिस्ट्री है तो केमिस्ट्री का। तो एक तो ये चीज देखनी है। ये कहता है कि उन्हीं बच्चों को ई डोजियर के लिए क्वालिफाइड या शॉर्टलिस्ट किया गया है जिन्होंने who have qualified in section A and section B separately. Separately का मतलब होता है अलग अलग। सेक्शन ए में आपको अलग से क्वालिफाई करना है और सेक्शन बी में आपको अलग से क्वालिफाई करना है। तो एक चीज तो आपकी ये क्लियर है कि ए और बी दोनों में आपको अलग अलग क्वालिफाई करना है। And obtain the aggregate marks above और equal to the cut off. और बच्चों ने एग्रीगेट जो मार्क्स हैं वो कट ऑफ के या तो बराबर पाए हैं या फिर उसके ज्यादा पाए हैं। जैसे मान लो 120 कट ऑफ है, किसी की भी बात कर रहा हूं मैं, अक्सर अगर 120 कट ऑफ है तो ए और बी दोनों सेक्शन की बात यहां पर हो रही है खास करके, तो ये कहता है कि या तो आपने दोनों से अलग-अलग तो पास किया ही हो, इकट्ठे मिलाकर भी जो कट ऑफ है उसके बराबर हो या फिर उससे ज्यादा हो, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। एक तो ये प्रोसेस है। अच्छा, दूसरा ये कहता है कि और क्या फार्मूला है कि नंबर कितने चाहिए मिनिमम, उसके लिए क्या है, ये कहता है कि as per the board notice date 26/4/2013, आज से कई साल पहले 2013 में एक नोटिस आया था, उसी पर प्रोसेस चलता है हमेशा से। The minimum qualifying marks in one tier written examination for general category candidate is 40%। General category के अंदर अनरिजर्व के अंदर जो है ये कहता है कि जनरल कैटेगरी वालों के मिनिमम 40% होने चाहिए भाई। अगर 100 नंबर का पेपर है तो कम से कम आपके पास 40 होने चाहिए। अगर 40 से कम है तो फिर आप यहीं बाहर हो जाओगे, आपको आगे जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर आप ओबीसी के कैंडिडेट हैं तो फिर आपको मिनिमम चाहिए 35%, यानी 100 का पेपर है तो 35 नंबर चाहिए। अगर 34 भी आ गए ना तो आप यहीं से बाहर हो, आपका रिजल्ट आउट नहीं किया जाएगा, ई डोजियर अपलोड नहीं करवाया जाएगा और सिलेक्शन के तो सपने ही मत लेना। फिर ये कहता है कि अगर आप एससी एसटी और फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं तो आपको 30% नंबर चाहिए। एससी एसटी और फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए आपको 30% चाहिए, यानी 100 का पेपर है तो 30 आपको यहाँ चाहिए। अगर आपके 29 भी हैं तो आप यहीं से आउट हैं। तो एक चीज याद रखना है कि जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो one in one tier written examination for general category 40%, OBC के लिए 35% और एससी एसटी के लिए और फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए 30%। अब ये चीज आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है, वरना दिक्कत हो जाने वाली है। दो चीजों को आ, मैं आपको बिल्कुल दोबारा से दो चीज मैं बता रहा हूं। एक तो अगर आपका मिनिमम क्वालिफाइंग वाले कम हुए तो दिक्कत है, मिनिमम क्वालिफाइंग आपको करना ही करना पड़ेगा अपने अपने सेक्शन के अंदर। अगर मिनिमम क्वालिफाइंग नहीं हुआ, चाहे आपका सब्जेक्ट हो, जैसे A A portion general general paper को माना जाता है और बी आपके सब्जेक्ट को माना जाता है। अगर जनरल पेपर की बात करूं, मान लो 100 नंबर का आपका है तो जनरल के लिए इसमें कम से कम 40 चाहिए। बी वाला अगर आपको 200 नंबर का आपका पेपर है तो 80 चाहिए, 100 नंबर का आपका पेपर है तो आपके 40 चाहिए। तो दोनों के अंदर अलग अलग आपको क्वालिफाइंग मार्क्स चाहिए मिनिमम, और फिर मैक्सिमम आपका कट ऑफ देखा जाएगा। ऐसा नहीं कि 40 होगा तो आप लोग सिलेक्शन लेंगे, नहीं, मिनिमम है ये तो, मैक्सिमम तो जो कट ऑफ जाएगा उसके बराबर या उससे ज्यादा होगा तो ई डोजियर अपलोड करेंगे और फिर आगे जाकर के सिलेक्शन की जो फाइनल लिस्ट लगेगी तब आपका देखा जाएगा। तो जनरल के लिए 40%, ओबीसी के लिए 35% और शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए 30%, ये बिल्कुल ध्यान रखना है। अगर यहाँ गड़बड़ हुई तो फिर कुछ नहीं होने वाला है। तो इसलिए दोनों को आप मजबूत लेकर चला कीजिए। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो 70-70% सब्जेक्ट में ले लेते हैं, लेकिन जनरल पेपर में वो रह जाते हैं कट ऑफ से बाहर, वो मिनिमम नंबर नहीं ले पाते, जिसकी वजह से उनका सेकंड पेपर चेक ही नहीं होता, और उनको कट ऑफ नहीं में लाया नहीं जाता, कंसर्न किया ही नहीं जाता, उनको एंटरटेन करते ही नहीं है बोर्ड वाले। तो Study Portal आप लोगों को सर प्रकार का नोट्स प्रोवाइड करवाता है कोरियर के माध्यम से। Eight double four seven four one zero one zero eight ये व्हाट्सअप नंबर है, कॉलिंग नंबर है, इसके ऊपर आप बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट है ना, कोई भी इस चीज के ऊपर, इस चीज के ऊपर अगर आपको कोई डाउट है तो आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे eight double four seven four one zero one zero eight, ठीक है। ये, अ, हम लोगों ने नोटिस ये दिखाया है, कई सारे नोटिस मैं पहले भी दिखा चुका हूं, लेकिन सबके लिए सेम प्रोसेस रहेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो फटाफट जाकर के स्टडी मटेरियल ऑर्डर कर लीजिए और DSSSB की आने वाली वैकेंसी के लिए तैयार हो जाइए भाई, क्योंकि DSSSB आप लोगों को दोबारा फिर नौकरी दे, देने का मौका एक बार दे रहा है। पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी सबके अंदर वैकेंसी आ रही है, कैलेंडर आ चुका है। अगर अच्छे से मेहनत करेंगे तो सिलेक्शन ले जाएंगे अब की बार। धन्यवाद, शुभकामनाएं।